एपडेली के न्यू वडे में आप सभी का सुवागत है दोस्तो एपडेली के न्यू वडे में आज हम बात करेंगे दोस्तो इजी कनेक्ट और प्रोक्सी एप्लिकेशन के बारे में तो Easy Connected Proxy एप्लिकेशन क्या है दोस्तों और इस एप्लिकेशन को आप कैसे अपने mobile phone में यूज़ कर सकते हैं तो आज की वीडियो में आपको food detail के साथ बता हुआ तो वीडियो को लाश्टक के watch करना चलिए वीडियो शुरू करते हैं और gamer user जैसी की free fire user और pubsy user कैसे यूज़ कर सकते हैं वह भी मैं आपको इस वीडियो में बता हुआ दोस्तों तो इस एप्लिकेशन को यूज़ करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा ओपन करना पड़ अप्लोड इस पीड भी आपको देखने को मिल जाती है और बात रही में चीज़ की कि इस एप्लिकेशन के सर्वर का आप कनेक्ट किस तरह से आपको mobile phone में कर सकते हैं तो मैं आपको बताता हूँ सिंपल यहाप पर आपको दिख रहा हूँ दोस्तो इस पर आपको क्या करना पड़ेगा किलिक करना पड़ेगा किलिक आप जैसी करते हो दोस्तो यहाप से permission मांगता है ओके के उपर आप जैसी किलिक करते हो दोस्तो जो इस application का server है easy connector proxy application का server हो connect हो जाता है दोस्तो मैंने cancel कर दिया क्योंकि अभी field आपको बताया दोस्तो smart connection के option पर आपको click कर देना है जैसे आप इस पर click करते हो दोस्तो थोड़ा आपको 8 देखने को show हो जाती है यहापे 8 को आपको थोड़ा अभी watch कर लेना है watch करके simple तरीके से इसको आपको skip कर देना है skip आप जैसे कर तो यहापे आपको क्या मिलती है दोस्तो server की जो list होती है वो आपको देखने को मिल जाती है और इन server को आप आपकी gaming के लिए use कर सकते है जैसे कि मैंने आपको शुरूम बताया free fire user, pubg user तो मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि अगर आप pubg खिलते होंगे, free fire खिलते होंगे उसमें अगर आपकी ping हाय होती होगे, game lag होता हुआ तो इसमें आपको use करने के लिए 100% fast और free server जिसका use करके आप आपकी gaming की performance को fast और smooth इस application के जरीए से बना सकते हो दोस्तो तो इसी तरह दोस्तो इस application को आप use कर सकते हैं अपने mobile phone में बात करें शटिंग के तर शटिंग के option पर आपको click कर देना है इस पर आप जैसे कि लिक करते हो दोस्तो याप आपको share का option मिलता है rating use का price policy का option देखने को मिल जाता है इसी तरह इस application का सारा interface आपकी mobile phone में देखने को मिलता है दोस्तो